ध्वनिर्वर्णापदं वाक्यमित्यास्पदचतुष्टयम्। यस्याः सूक्ष्मादिभेदे वाग्देवीं तामुपास्महे।
Madhya Pradesh Bhoj मुक्त विश्वविद्यालय का इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC प्रस्तुत करता है शिक्षा शास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम Ganit Ki Prakriti. ये कार्यक्रम D.El.Ed प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए प्रश्न पत्र पेडागॉजी ऑफ मैथमेटिक्स के खंड एक की पहली इकाई पर आधारित है। कार्यक्रम की विषय विशेषज्ञ हैं Dr. Anjuli Suhane. इस कार्यक्रम का ध्वनि मुद्रण, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया है अमर बहादुर यादव ने। तो आइए सुनते हैं शिक्षा शास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम Ganit Ki Prakriti.
आज के इस कार्यक्रम में मैं अनुराधा अपने सभी श्रोताओं का स्वागत करती हूँ। श्रोताओं, गणित बहुत ज्यादा बच्चों को एक कठिन विषय लगता है। ऐसा क्यों? क्या ये हमारे द्वारा जनित अवधारणा है? यदि हमारे द्वारा रचित है तो इस धारणा को हम कैसे दूर कर सकते हैं? नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2012 जिसे एनसीईआरटी ने कंडक्ट किया था, उसमें ये पाया कि प्राइमरी के बच्चों की गणित में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। ऐसा क्यों है? इसमें किसकी गलती है? बच्चों की, शिक्षकों की, अभिभावकों की या पाठ्यक्रम की? बच्चे तो कच्ची मिट्टी की तरह होते हैं, शिक्षक उनको आकार प्रदान करता है। इसलिए शिक्षकों को गणित पढ़ाने से पहले इसकी प्रकृति को समझना बहुत जरूरी है। हमारा आज का विषय है Ganit Ki Prakriti और हमारे साथ हैं Dr. Anjuli Suhane, निदेशक बहुमाध्यमीय शिक्षा विभाग, मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय। मैडम, आपका हमारे इस प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले आप हमें बताएं कि गणित क्या है, गणित हमारे जीवन में किस तरह से जुड़ी हुई है।
गणित और लैंग्वेज, ये दो विषय ऐसे हैं जो कक्षा एक से बच्चों को पढ़ाना प्रारंभ कर दिए जाते हैं।
जी बिल्कुल।
इसका बहुत अधिक महत्व है क्योंकि इन दोनों के बिना हमारा जीवन अधूरा है। चलिए मैं अपना ही एक एग्जाम्पल लेती हूँ, या आपका भी वह एग्जाम्पल हो सकता है कि हम सुबह पाँच या छः बजे का अलार्म लगाकर उठते हैं, उसके बाद ब्रेकफास्ट, लंच प्रिपेयर किया, उसके बाद अगर हम वर्किंग हैं तो कोई भी व्हीकल को लेकर ऑफिस पहुँचे, ऑफिस में हमने अपनी रूटीन जो भी हमारा वहाँ पर वर्क है उसको फिनिश किया, घर आए, घर आकर फिर से टी प्रिपेयर करना, डिनर प्रिपेयर करना और दस बजे सो जाना।
जी।
ये एक हमारे दैनिक जीवन की एक जनरल प्रक्रिया है।
जी।
क्या आपको लगता है कि इसमें गणित है?
जी बिल्कुल।
अगर हम इसके एक एक स्टेप को लेना प्रारंभ करते हैं तो हम पाते हैं कि गणित किस तरह से है। अगर हमको सुबह उठना है, किस टाइम उठना है, यानी बच्चे को या मुझे फाइव ओ क्लॉक पर उठना है, तो यहाँ कौन सा कंसेप्ट आया?
जी।
टाइम का।
जी।
ऐसा नहीं है कि गणित शब्द यहाँ उपयोग करने की आवश्यकता है, लेकिन समय तो कक्षा थर्ड और फोर्थ में बच्चे को हम टाइम का कंसेप्ट पढ़ाते हैं।
जी हाँ।
तो यहाँ से हम शुरू करके उनको टाइम का कंसेप्ट पढ़ा सकते हैं कि आप स्कूल कितने बजे आते हैं। लेकिन शिक्षकों के साथ समस्या यही है कि वह एक विषय को उनके दैनिक जीवन से नहीं जोड़ते।
जी।
इसके बाद अगर हमने प्रारंभ किया कि हम कितने बजे उठे, उसके बाद आया कि टी प्रिपेयर की, चाय बनाई, तो चाय बनाने के लिए भी एक मेजरमेंट होता है।
जी हाँ।
अगर दो कप चाय बनानी है तो शुरू से या अब हर किसी का एक अलग मेजरमेंट होता है, लेकिन फिर भी उसमें एक कप पानी, एक कप मिल्क, एक टीस्पून शुगर, एक टीस्पून टी, ये सब डालकर एक निश्चित समय तक उसको उबालते हैं।
जी।
तो यहाँ पर फिर आया मेजरमेंट का कंसेप्ट। एक कप पानी, एक कप दूध, एक टीस्पून शुगर। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है हमें कि एक पर्टिकुलर ग्राम या किलोग्राम में मेजर करना है, लेकिन एक बच्चा एक अनुमान तौर पर उसको काम करता है।
जी जी।
आज के समय में ज़्यादातर बच्चों को नूडल्स या पास्ता बहुत प्रिय होता है और वो सबसे पहले वही बनाना सीखते हैं और कोई भी मदर उनको मेजरिंग ग्लास नहीं देती है, उनको एक अनुमानिक सिखा देती है कि इतना पानी डालो, इतना टाइम बॉयल करो और उनका ब्रेकफास्ट तैयार।
जी बिल्कुल। तैयार हो जाए।
तो ये क्या है? ये भी एक गणित है। उसके बाद अगर मैंने चपाती बनाई, चपाती बनाने के पहले की अगर हम प्रोसेस लें तो क्या किया, आटा गूंथते हैं तो उसमें क्या होता है, जो आटा है, कच्चा आटा जो, उसमें आप कुछ पानी डालते हैं, उसका कोई रेशियो होता है।
जी। जी हाँ।
सो, यहाँ पर रेशियो की संकल्पना बच्चे के अंदर डेवलप होती है, हमारे अंदर डेवलप होती है। उसके बाद अगर रोटी का शेप होता है, कैसा होता है?
गोल। <laughs>
पराठा नॉर्मली कभी ट्रायंगल शेप का होता है, चौकोर होता है।
ट्रायंगल। जी जी।
तो ये क्या है? यहाँ हम बच्चे को आकार की संकल्पना सिखा सकते हैं।
इसमें भी गणित है।
हाँ, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि भाषा और गणित ये दो है जिसमें हमेशा हर पल हमारे साथ जुड़ी हुई है।
जी हाँ।
शायद एक पल भी हम भाषा और गणित इनके बिना नहीं रहते हैं, क्योंकि कुछ भी काम, आज जिस चेयर पर मैं बैठी हूँ या जो टेबल हमारे सामने है, क्या ये बिना गणित के संभव है?
जी बिल्कुल नहीं।
क्योंकि जिसने कारपेंटर ने इसको बनाया उसके पास एक मेजरमेंट होता है, उस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ही वह उसको प्रिपेयर करता है। अगर एक बिल्डिंग बनानी है तो हम क्या कहेंगे, क्या वह बिना गणित के संभव है? एक पर्टिकुलर एरिया होगा, इतने बाई इतने का प्लॉट है, उस प्लॉट पर इतने फ्लोर बनाने हैं, उसमें इतने प्लॉट बनाने हैं, उस रूम का साइज इतना होगा।
जी।
ये सब क्या है? ये सब गणित है।
गणित।
तो हमने या शिक्षकों ने गणित को समझा ही नहीं है। उनको कक्षा में आते ही बच्चे से बोला कि दो और दो क्या, अब वो जानता ही नहीं दो क्या है और दो और दो। तो हमने उनको सीधा एक कंक्रीट ना देके एक एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की तरफ ले गए। और जब भी हम बच्चे को एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की तरफ ले जाते हैं, बच्चा उससे भागने लगता है।
जी।
जीन पियाजे जो है उन्होंने समझाया है कि किस तरह हमें बच्चे को स्टेप बाय स्टेप उसकी उम्र के हिसाब से उसको कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट, मूर्त और अमूर्त संकल्पनाओं को समझाना है।
जी।
जो आपने शुरुआत की थी कि बच्चों को गणित से डर लगता है, हाँ, तो उसका कारण आप ये बताइए, जब बच्चा पैदा होता है तो क्या उसको ये पता होता है कि गणित कोई एक विषय है?
जी, एक डर बैठा हुआ है उनके मन में।
सोचने वाली बात है कि डर आया कहाँ से और हिंदी विषय उसको आसान क्यों लगा? इसलिए लगा क्योंकि जब उसने स्कूल जाना प्रारंभ किया, पेरेंट्स ने भी उनको बोला कि बेटा हिंदी पे थोड़ा समय कम देंगे और गणित पर हम समय ज़्यादा देंगे, क्योंकि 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 ये कठिन विषय है।
ज्यादा देर।
हमने उसके दिमाग में एक बीज डाल दिया कि एक कठिन विषय है। यदि हमने उनको, बच्चे को यह समझाया होता कि आज आप 11 बजे स्कूल जा रहे हैं, ये एक गणित है।
जी।
कि तो बच्चा बिल्कुल नहीं घबराता। तो इस तरह हम कहते हैं कि गणित हमारे चारों ओर है। गणित का नेचर ही ये है कि गणित हमारे चारों ओर है। और अगर हम इससे थोड़ा और आगे जाएं, हम अपने नेचर को देखें, अपनी जो प्रकृति है उसको देखें, तो उसमें भी गणित पूरी तरह समाहित है।
जी।
अगर आप एक पत्ती की संरचना देखते हैं और उस पत्ती को अगर हम बीच से मोड़ देते हैं तो उस पत्ती में क्या होती है? सिमेट्री होती है, वो दोनों तरफ से समान होती है।
जी।
और उन्हीं पत्तियों की आकृतियों को देखकर आपके कपड़ों पर, मेरे कपड़ों पर कुछ फ्लावर्स, लीव्स उनके शेप बना के डाले जाते हैं। तो ये सभी क्या है? ये सभी गणित है। लेकिन शिक्षकों ने कभी भी, जो मुझे सबसे ज़्यादा लगता है, बच्चे को गणित को गणित की तरह समझाया ही नहीं।
किस तरह से इस डर को हम दूर कर सकते हैं?
इस डर को दूर करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम बच्चों को कॉन्क्रीट एग्जाम्पल दें। कॉन्क्रीट मीन्स अगर हमें यह सिखाना है बच्चे को कि दो और दो चार होता है, तो उनको दो पेंसिल दें और दो और पेंसिल दें और उसके बाद उनको पूछें कि अब आपके पास कितनी पेंसिल हो गई, और या फिर उनसे एक पेंसिल ले लें तो पूछें कि अब अगर आपके पास चार पेंसिल थी और एक पेंसिल ले ली तो क्या हो, कितना बचा आपके पास।
बचेंगे।
तो ये बहुत, जबकि आज जब हम कंस्ट्रक्टिविज्म की बात करते हैं, ये सारी प्रक्रियाएं शिक्षक यूज़ करने लगे हैं, लेकिन क्या होता है कि क्लास फर्स्ट सेकंड में तो वह कॉन्क्रीट एग्जाम्पल्स का यूज़ करते हैं, उसके बाद जैसे ही बड़ी क्लासेस में जाते हैं उसके बाद वो उन एग्जाम्पल्स को छोड़ के सिलेबस कंप्लीट कराने में लग जाते हैं।
जी। हायर क्लासेस में बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है।
मैं जी बिल्कुल टफ होने की बात यह है क्योंकि वह उस चीज़ को उस तरह से समझाते नहीं है। मान लीजिए हम बोलते हैं ऋण, क्या मतलब होता है?
जी।
ऋण मतलब कि हम बोलते हैं हम ऋणी हैं आपके।
जी।
ऋणी क्यों है? कि आपने हमें कुछ दिया है।
जी।
ऐसे ही बैंक से भी हम ऋण लेते हैं, हम बोलते हैं कि हम बैंक का ऋणी है, यानी बैंक से हमने कुछ उधार लिया है।
जी।
तो अगर हम उन शब्दों को बच्चों के दैनिक जीवन से जोड़ें तो मुझे नहीं लगता कि शिक्षक को कभी भी इसमें परेशानी होगी।
जी।
अब बात आती है कि गणित क्या है। गणित के को बहुत तरह से परिभाषित किया गया है। जैसे पहला, बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, छोटी-छोटी मैं बात करती हूँ। Mathematics is science of calculation.
हम्म।
गणित जो है गणनाओं का विज्ञान है, क्योंकि सबसे ज्यादा हम गणित में क्या करते हैं? गणना ही करते हैं। अगर हम एक बच्चे को ये बोलते हैं कि जाओ बेटा सब्जी वाले के पास से एक किलो आलू लेके आ जाओ और आप फिफ्टी रुपीज़ देते हो, तो हम उसको क्या कर रहे हैं? कैलकुलेशन करना सिखा रहे हैं।
सिखा रहे हैं प्रैक्टिकली।
बच्चे, बच्चा जा, हाँ, बच्चा जाता है सब्जी वाले से पूछता है आलू कितने रुपए किलो है, वो बोलता है दस रुपए किलो है। एक किलो आलू लेता है, चालीस रुपए वापस लेके आता है फिफ्टी रुपीज़ दे के, यानी कि उसने गणित का प्रयोग किया।
जी बिल्कुल।
ये क्या है? ये गणित है। उसने उधार कर लिया, वो फोर्टी रुपीज़ लेकर आया, और जब आपने कक्षा में उसको एक सम दिया जिसमें भाषा लिख के दी कि मोहन के पास पचास रुपए थे और उसने एक किलो आलू खरीदा, एक किलो प्याज खरीदा और फिर उसके पास कितने रुपए बचे।
जी।
इस समय वह गलती कर देता है। क्यों ऐसा क्यों होता है?
हम्म।
क्योंकि उस भाषा को पढ़ के उसका कंसेप्ट वह समझ नहीं पाया।
नहीं पता है। जी।
तो ये हम कहते हैं mathematics is science of calculation. दूसरी तरह से हम कहते हैं mathematics is science of numbers and space, यानी कि वह गणित जो है वो अंकों का विज्ञान है। Mathematics is an inductive and experimental science, यानी कि गणित जो है वो आगमन और प्रयोगों का विज्ञान है, क्योंकि गणित की जो भी संकल्पनाएं विकसित होती हैं वो इंडक्टिव थिंकिंग पर ही होती हैं।
जी।
इंडक्टिव थिंकिंग और डिडक्टिव थिंकिंग दो तरह की थिंकिंग होती है, जिसका विस्तार में चर्चा हम किसी और प्रोग्राम में या और किसी दिन करेंगे, क्योंकि उसके लिए हमें एक पूरा थर्टी मिनट्स चाहिए जिस पर हम ये समझा सकें कि इंडक्टिव और डिडक्टिव थिंकिंग क्या है।
जी।
और अगर हम मैथमेटिक्स को थोड़ा और विस्तृत रूप में बताएं तो जो मुझे बहुत अच्छी परिभाषा लगती है कि mathematics is a way to settle in the mind of children a habit of reasoning.
जी।
गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चे के मन या मस्तिष्क में तर्क करने की आदत स्थापित होती है। क्या हुआ यहाँ पे कि गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन में या मस्तिष्क में तर्क करने की आदत स्थापित होती है।
जी।
ज्यादातर हम बोलते हैं कि मैं मैथमेटिक्स का स्टूडेंट हूँ। क्या खास बात है मेरे अंदर मैथमेटिक्स का स्टूडेंट होने? मेरे अंदर लॉजिक और रीजनिंग पावर है, यानी कि जो भी बात मुझे बताई जाए उसको मैं ऐसे जस का तस ना मान लूं, उसको क्या करूं, उस जो भी वो हाइपोथेसिस है या जो भी वह बात है उसको सिद्ध करूं, उसको प्रूफ करूं, तो ये हमारा होगा लॉजिक और रीजनिंग।
जी जी। जी।
तो इस तरह से गणित को हम कहते हैं गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा हमारे मन और मस्तिष्क में तर्क करने की क्षमता विकसित होती है।
मैडम, बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं बहुत सारे विषय, एक गणित सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट का बाकी सब्जेक्ट से कैसे संबंध होता है?
बिल्कुल सिद्ध है कि मैथमेटिक्स भी एक अन्य विषयों जैसा सामान्य विषय है, लेकिन मैं यहाँ इसको दूसरे तरह से बताना चाहती हूँ कि मैथमेटिक्स का दूसरे विषयों से कैसे संबंध है।
संबंध है।
कहा जाता है कि mathematics is known as the queen of all sciences.
जी।
इस तरह से भी कहते हैं mathematics is science of all sciences and art of all arts, यानी कि गणित जो है विज्ञानों का विज्ञान और कलाओं का कला है, यानी कि इसके बिना आर्ट्स के सब्जेक्ट और विज्ञान के सब्जेक्ट अधूरे हैं।
जी।
अब हम बात करें कि गणित किस प्रकार अन्य विषयों से जुड़ा हुआ है, यह किस प्रकार है।
जी।
अगर हम फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स का कोई भी फॉर्मूला है, उसको क्या बिना गणित के हम प्रूव कर सकते हैं? नहीं। इसी तरह अगर हम सीधी बात करें नंबर्स एक, दो, तीन, चार, चलिए अगर हम बायोलॉजी की बात करते हैं तो बायोलॉजी में हम बोलते हैं कि इसके चार पैर होते हैं। चार क्या है? गणित है।
जी।
अगर हमको इंसेक्ट और ह्यूमन इसको डिवाइड करना है तो हम बताते हैं इसके इतने पैर होते हैं, इसके इतने हाथ होते हैं, इसके दो होते हैं, इसके चार होते हैं, इसकी टू आईज है। ये क्या है? ये गणित है।
जी।
रसायन शास्त्र में अगर हम किसी का भी एटॉमिक नंबर बताते हैं, उसको हम बताते हैं इसका एटॉमिक नंबर 26 है, 28 है, ये क्या है? रसायन शास्त्र में भी अभी आपने देखा कि गणित आ गया, भौतिक शास्त्र में भी गणित आ गया, बायोलॉजी में भी आपके गणित आ गया।
जी।
अब अगर हम बात करें सोशल स्टडीज, मैप रीडिंग करना है आप, आपको बताना है कि इसकी स्थिति, Bhopal शहर की स्थिति क्या है, हम बताएंगे इतने अक्षांश और इतने देशांतर।
जी।
ये क्या है? यहाँ भी हम बिना गणित के बात नहीं कर पाए।
गणित ही है। जी हाँ।
यहाँ पर भी क्या आप को लगता है कि हम बिना गणित के बात कर पाए? मैप रीडिंग के समय हमें क्या जरूरत पड़ती है? गणित की जरूरत पड़ती है। अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हम बोलते हैं कि मोहनजोदड़ो की सभ्यता डैश डैश साल पुरानी है। मैं यहाँ पे स्पेसिफिक ईयर्स नहीं बता रही हूँ, 200, 250, यहाँ क्या आ गया नंबर।
जी जी।
तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि कोई भी विषय गणित से अछूता नहीं है।
नहीं।
भाषा, भाषा में गणित की अपनी एक भाषा होती है जिसको हम बोलते हैं सिंबल्स और प्रतीक।
हम्म।
तो ये भी गणित की एक भाषा है और इसलिए भाषा भी गणित से उसी तरह से जुड़ी हुई है। वन, टू, यहाँ पर भी क्या है, भाषा और गणित आपस में जुड़े हुए हैं।
जुड़े हुए हैं।
तो इस तरह गणित का सभी विषयों के साथ एक बहुत अच्छा संबंध है और कोई भी विषय मुझे लगता है एक तो लैंग्वेज और एक मैथमेटिक्स, इन दोनों के बिना नहीं पढ़ाए जा सकते।
जी। मैडम, हमारे श्रोताओं को आप बताएं कि गणितीय विचार किस प्रकार विकसित होते हैं।
कोई भी विचार स्वतः हमारे दिमाग में नहीं आता, उसकी एक प्रक्रिया होती है। और खास तौर से गणितीय विचारों की बात करें तो इसके तीन पहलू होते हैं। पहला होता है मूर्त से अमूर्त तक, दूसरा विशिष्ट से व्यापक की ओर, और तीसरा होता है सोपान क्रमिक संरचनाएं बनाते हैं। यानी कि जब भी गणित के कोई भी विचार हमारे दिमाग में एक सेट होता है तो वह तीन प्रक्रियाओं से, तीन पहलुओं से गुजरता है। पहला मूर्त से अमूर्त तक, फिर विशिष्ट से व्यापक की ओर बढ़ते हैं हम, और तीसरा होता है सोपान क्रमिक संरचनाएं बनाते हुए गणितीय विचार हमारे दिमाग में एक अवधारणा की तरह स्थापित होते हैं।
जी। हम्म हम्म।
चलिए अब हम इन तीन जो हमने शब्द या तीन पहलू बोले उनके बारे में थोड़ा थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। पहली बात है मूर्त से अमूर्त तक।
अमूर्त की
मूर्त क्या होता है? कंक्रीट, यानी कि कोई भी वस्तु जिसको हम देख सकें, छू सकें। और दूसरा है अमूर्त, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। तो गणितीय विचार होते तो एब्स्ट्रैक्ट हैं, लेकिन शुरुआत उनकी कहाँ से होती है? कॉन्क्रीट एग्जाम्पल से।
जी।
चलिए जैसे कि बच्चे को आपको गोले की अवधारणा समझानी है तो क्या करेंगे हम? वो सारी आकृतियां या वह सारे हमारे आसपास की सामग्रियां जिनका शेप कैसा है, गोल है।
गोल जी।
जैसे कि आप बच्चे को गेंद दिखा सकते हैं, संतरा दिखा सकते हैं, तरबूज दिखा सकते हैं, लड्डू दिखा सकते हैं, और फिर पूछते हैं कि उसके साथ ही उनको कुछ चौकोर आकृतियां, ठीक है, जैसे बॉक्स, उनका पेंसिल बॉक्स, उनकी बुक्स, वह दिखा के इनसे ये पूछें कि ये लड्डू, गेंद, तरबूज, संतरा इनसे किस प्रकार भिन्न है।
जी।
बच्चा एकदम से बोलेगा कि इनकी आकृति इनकी आकृतियों से भिन्न है, ये कुछ गोल शेप में है।
हम्म हम्म।
तो यहाँ से हम पकड़ लेंगे एक शब्द गोल। उस गोलाई जो शेप है उस गोलाई का क्या गुण होता है, उसका माप कैसे करते हैं, उसकी त्रिज्या कैसे निकालते हैं, उस त्रिज्या का किस तरह से इस गोलाई के मापन में संबंध है वह, और उसके बाद एक फॉर्मूला मिल जाता है हमको उस गोलाई के किसी भी गोल शेप को मेजर करने के लिए।
जी। जी जी।
तो ये क्या हुआ, जो हमारे पास एक फॉर्मूला आया वो तो हुआ अमूर्त, लेकिन शुरू कहाँ से किया था हमने?
जी।
मूर्त चीजों से।
जी जी।
मूर्त चीजें क्या थी? हमारे पास गेंद थी, एक गेंद होगी और एक तरबूज होगा, उन दोनों की उनका आयतन होगा, उनकी जो त्रिज्या होगी वह भिन्न भिन्न होगी।
जी।
तो हमने मूर्त से चलकर क्या किया, एक अमूर्त संकल्पना की तरफ बढ़े। तो यह गणित के जो विचार हैं वो विकसित होने का सबसे पहला चरण है कि हम क्या करते हैं कि बच्चे को बहुत सारे मूर्त एग्जाम्पल्स देते जाते हैं और उन मूर्त एग्जाम्पल्स से वह एक अमूर्त संकल्पना की तरफ बढ़ता है।
जी।
दूसरा होता है विशिष्ट से व्यापक की ओर। कोई भी आप एक विशिष्ट परिस्थिति उसको बताएं और फिर उसको क्या करें, व्यापक ब्रॉड टर्म्स में बता दें। जैसे कि आप उनको एक वर्ग दिखाएं, एक आयत दिखाएं और एक समलंब दिखाएं।
जी।
ये तीन तरह के शेप शेप्स हैं, उनको दिखाएं, एक आयत, एक वर्ग और एक समलंब, और फिर उनसे पूछें कि इनमें क्या दिखाई दे रहा है।
चीजें दिखाएं। जी।
और फिर उस तरह के कई सारे एग्जाम्पल्स उनको दिखाते जाएं, आयत के, वर्ग के और समलंब के।
और फिर हम क्या करें कि इन आकृतियों के सामान्य गुण उनको ढूँढने को बोले। ये सभी आकृतियाँ कितने, एक अगर त्रिकोण होगा तो वो तीन भुजाओं से बना होगा।
जी जी।
ये कितनी भुजाओं से बने हैं? चार भुजाओं से। तो इस तरह से क्या करेंगे, वो उनके सामान्य गुण इकट्ठे करते जाएँगे और उसके बाद वह किसी एक व्यापक अवधारणा पर पहुँच जाएँगे कि ये सभी क्या हैं, आयत, वर्ग, समलंब, ये सभी क्या है, इन सभी आकृतियों को चतुर्भुज कहते हैं क्योंकि ये चार भुजाओं से निर्मित हैं। तो यहाँ हमने क्या किया, एक विशिष्ट से लेके एक व्यापक अवधारणा की तरफ बढ़े। आयत, वर्ग, समलंब, इन सभी को हमने क्या किया, एक व्यापक अवधारणा जो चतुर्भुज की थी उस तरफ ले गए।
जी।
इसके बाद तीसरा स्टेप जो होता है वो होता है सोपान क्रमिक संरचनाएँ। सोपान क्रमिक संरचनाएँ से मतलब है कि जैसे जैसे हम मूर्त वस्तुओं से अमूर्त विचारों की तरफ जाते हैं और विशिष्ट से व्यापक की ओर जाते हैं तो हमारी अवधारणाओं में क्या होता है, विस्तार होता जाता है। और उस अवधारणाओं में विस्तार जैसे जैसे होता है वह एक क्रम से होता है। चलिए जैसे हम शुरू करते हैं कि मूर्त वस्तुओं को गिनना। मूर्त वस्तुओं को गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से कहते जाएँगे। तो ये संख्याएँ क्या कहलाती हैं, एक दो तीन चार, इनको हम बोलते हैं प्राकृतिक संख्याएँ।
जी।
अब हमने क्या किया, इसमें एक शून्य को और जोड़ दिया। फिर बोला हमने कि शून्य एक दो तीन चार पाँच छह, इसको हमने इनफाइनाइट तक बोलते जा रहे हैं। तो इनको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे पूर्ण संख्याओं का समुच्चय।
जी।
तो पहले क्या था, जैसे हमने कहा ना, मूर्त से अमूर्त की तरफ बढ़ रहे हैं, विशिष्ट से व्यापक की ओर बढ़ रहे हैं। इसी तरह से एक दो तीन चार में हमने जीरो जोड़ा, उसके बाद अब हमने इसमें ऋणात्मक जो संख्याएँ हैं उनकी संकल्पनाओं को भी जोड़ दिया कि जीरो से एक दो तीन चार और दूसरे side minus one minus two minus three.
जी।
तो इस तरह से एक ये पूर्णांकों का समुच्चय मिल गया। पहला जो समुच्चय मिला हमको वो मिला प्राकृतिक संख्याओं का, दूसरा समुच्चय मिला वो पूर्ण संख्याओं का मिला, तीसरा जो मिला वो पूर्णांकों का समुच्चय मिला। तो इस तरह से हम क्या कर रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप, एक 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 एक। तो जब हम वन बाय वन, यानी कि मैथमेटिक्स हमेशा क्या कहलाता है, सोपान क्रमिक संरचना है। अगर हम पहले स्टेप को छोड़ देंगे तो हमें तीसरा स्टेप कभी भी समझ में नहीं आएगा।
जी बिल्कुल।
तो इसीलिए गणित के साथ समस्या क्या है कि अगर बच्चे को क्लास वन के में जो कंसेप्ट हैं समझ में नहीं आते हैं तो वो जब क्लास सेकंड में आएगा तो वह कंसेप्ट को नहीं समझ पाएगा। अगर बच्चे को जोड़ने की जो प्रक्रिया है वह समझ में नहीं आती है तो वह घटाने की प्रक्रिया नहीं सीख पाएगा।
जी हाँ।
और जब गुणा करना है तो गुणा तो पता है कि जोड़ने की ही प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है। अब बच्चे को जोड़ना ठीक से नहीं आया और हम क्लास थर्ड में उसको गुणा पढ़ा रहे हैं, तो आप बताइए गुणा कैसे समझ में आएगा?
जी।
और फिर हम उसको भागफल सिखा रहे हैं, भाग देने की प्रक्रिया सिखा रहे हैं। भाग देने की प्रक्रिया में उसको गुणा भी करना है, ऐड भी करना है, घटाना भी है।
घटाना भी।
तो जब ये तीनों प्रक्रिया उसकी अगर क्लियर है तो उसको भाग देने की प्रक्रिया बहुत आसान लगेगी। इसीलिए गणित को सोपान क्रमिक संरचनाओं का आ, की तरह जो गणित के हम बोल रहे हैं कि गणित की जो अवधारणा है, तो हमने आपसे बोला कि गणित की अवधारणा तीन तरह से विकसित होती है, मूर्त से अमूर्त की ओर, विशिष्ट से व्यापक की ओर, और तीसरा सोपान क्रमिक संरचना है। इस प्रोग्राम को सुनने वाले जो भी हमारे विद्यार्थी हैं, और ख़ास तौर से विद्यार्थी क्या, वह वर्किंग टीचर्स हैं, कहीं ना कहीं स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, मैं आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि जब भी आप गणित को विषय को पढ़ाएं, ये ध्यान रखें कि उस कक्षा में बच्चे को जो भी सीखना है वो उस स्तर पर उसको सीख जाना चाहिए।
जी।
गणित का भय इसीलिए होता है कि कक्षा एक में वह जो नहीं सीख पाते हैं वो कक्षा दो में जाके और पिछड़ जाते हैं, कक्षा तीन में धीरे धीरे और पिछड़ते जाते हैं। और यह गणित के साथ ही होता है, बाकी विषयों के साथ इतना नहीं होता है। मान लीजिए मैं हिस्ट्री का एग्जाम्पल लूँ तो पिछले साल आपने अकबर के बारे में पढ़ा था, नेक्स्ट ईयर आपको पृथ्वीराज चौहान के बारे में पढ़ना है, तो उतना रिलेशन उनके बीच में नहीं है कि अगर आपने उसके बारे में याद नहीं किया तो आप पृथ्वीराज चौहान के बारे में याद नहीं कर पाए।
जी। जी।
लेकिन गणित में अगर आपको सांख्यिकी पढ़ना है तो आपको एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन ये सभी आना कंपलसरी है।
ज़रूरी है। जी।
अगर आपको प्रतिशत पढ़ना है तो आपको ये प्रक्रियाएं, आधारभूत कौशल जो है वो आना बहुत जरूरी है। इसलिए मैं शिक्षकों से अनुरोध करती हूँ कि जब भी आप बच्चे को गणित पढ़ाएं उसको भय से दूर करें और उसकी प्रकृति को समझते हुए पढ़ाएं। अगली कक्षा के जो कंसेप्ट होंगे वो पिछली कक्षा के कंसेप्ट से जुड़े हुए होंगे।
जी।
इसी वजह से बच्चों को उसमें भय लगता है कि पिछले साल तो हमसे मल्टीप्लिकेशन नहीं बनता था, तो अब जब हमको डिवीजन करना है तो हमसे ये कैसे बनेगा।
जी। Ganit Ki Prakriti क्या है, ये हमारे श्रोताओं को आप बताएं।
Ganit Ki Prakriti, गणित का नेचर, पहला तो है गणित के जो कथन होते हैं वो असंदिग्ध होते हैं, यानी कि इसमें संदेह की कोई गुंजाइश नहीं होती है। जैसे कि आप बोलते हैं कि दो विषम संख्याओं का योग एक सम संख्या होती है।
जी।
अगर आपने एक कथन दे दिया है तो इसमें संदेह की कोई गुंजाइश नहीं होना चाहिए।
संभावना नहीं है।
हाँ, पहला तो यही इसकी एक प्रकृति है। दूसरा होती है कि जो गणित के जो भी कथन होते हैं वो सत्यता की कसौटी पे खरे होते हैं, क्योंकि इनके जो गणित के जो भी कथन होते हैं उनको इंडक्टिव मेथड से उसको निकाल के उसकी व्यापकता को प्रूफ कर दिया जाता है।
जी।
जैसे अगर हम कहें कि पंद्रह जो नंबर है अगर हम उसको पाँच से डिवाइड करते हैं तो उसमें कोई शेषफल नहीं होता है। ठीक है, तो इसको आप इस तरह से बच्चे को समझा सकते हैं कि पंद्रह सामान लिए और पाँच से डिवाइड करने के लिए उसको पाँच पाँच के ग्रुप बनाए, तो एक में पाँच, एक में पाँच और एक में पाँच, शेषफल हमारे पास कुछ भी नहीं है।
जी। जी।
तो इस तरह से सत्यता की कसौटी पे खरे होते हैं, क्योंकि इसमें कोई अनुमान नहीं होता। बाकी विषयों में ये हो सकता है कि हम कुछ चीज़ों को अनुमान से कहें, लेकिन इसमें अनुमान की कोई गुंजाइश नहीं रखते और ये पूरी तरह सत्यता की कसौटी पे खरे होते हैं।
जी। जी बिल्कुल।
तीसरा है कि गणित की एक अपनी भाषा होती है। भाषा मीन्स गणित में प्रतीकों का प्रयोग होता है। आपके लिए अगर हम कहें कि प्रतीक यानी सिंबल्स, एक तो नंबर्स होते हैं हमारे वन टू थ्री, और दूसरा अगर हमें जोड़ करना है तो उसका एक प्रतीक होगा, एक साइन होता है।
हम्म हम्म।
अगर आपको घटाना करना है तो एक साइन होगा, मल्टीप्लिकेशन करना है तो एक साइन होगा। इस तरह गणित की एक अपनी भाषा होती है और बच्चों को उन प्रतीकों को समझाना पड़ता है। अगर बच्चे बोलें कि एक को ऐसा ही क्यों लिखते हैं तो उन्हें समझाना होता है या इसके प्रतीक चिन्ह है। जैसे आप आ को आ लिखते हैं, हाँ, ऐसे ही गणित में वन को इस तरह से लिखते हैं।
हम्म हम्म।
जब आप उसको इस तरह से समझाएंगे तो बच्चे समझ जाएंगे, नहीं तो बच्चे जनरली ये बोलते हैं हम इसको ऐसा ही क्यों लिखें, दो को दो ऐसा क्यों लिखें।
जी।
तो उनको बताना है ये एक सिर्फ प्रतीक है। दो मतलब ये कोई दो ऐसा बनाया है इसलिए नहीं है, दो मतलब होता है कोई भी दो वस्तुएं, वन और वन यानी कि एक और एक दो। तो उस तरह से अगर आप उसको गणित की प्रकृति को समझेंगे तो शिक्षकों को आसानी होगी।
हमें उम्मीद है कि हमारे आज के इस कार्यक्रम को सुनकर हमारे सभी शिक्षक गणित विषय की प्रकृति को समझ गए होंगे और वे बच्चों को रुचि के साथ भयमुक्त वातावरण में पढ़ाएंगे। इसी के साथ Dr. Anjuli Suhane, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे शिक्षा शास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम Ganit Ki Prakriti. कार्यक्रम की विषय विशेषज्ञ थीं Dr. Anjuli Suhane. कार्यक्रम का संचालन किया अनुराधा ने। उद्घोषक थे तरुणकांत भार्गव। इस कार्यक्रम का ध्वनि मुद्रण, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया अमर बहादुर यादव ने। ये शैक्षणिक ध्वनि कार्यक्रम मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय के इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC द्वारा निर्मित किया गया।